है कि है लो गाइज गुद घुट मॉर्डिंग कैसे हैं आप सब उम्मीट करता हूं बहुत अच्छे होंगे आप सब का स्वागत है आपके अपने व्लॉग चैनल पर जिसका नाम है डे अंद अदर डे लिए सो किस तरीके से चल रही है बहुत गर्मी हो रही है भाई बहुत गर्मी हो रहाई है आज है संडे तो बहुत ही बहत द Labour दिन है और इस दिन को हमने यूटिर्लाइज करने का पोई कि मना दिया वह दो कुछ ऐसा है के हम लोग जा रहे हैं कुछ एक कुछ क्या मतलब कि एक खार जगह पे एक बार में विजिट अल्रेडी कर चुपा हूं और इस बार मैं किसी को लेकर जा रहा हूं इनफेक्ट सब जाएंगे तो चलिए लेकर चलता हूं आपको एक्तम से मज़ जगह है भूमनेस्वर आओ तो भूमनेस्वर का वीके से एक गंटे की होने वाली है जगह का नाम है नुआ गोवा प्राइवेट लिमिटेड नुआ गोवा एक इनिसियटीव है एक रिसॉर्ट काइंड ओफ तिंग है जहां पर हैंग आउट चिल आउट कर सकते हैं आप दिन में और रात को भी स्टे कर सकते हैं एक नेचुरल ग लुए पर नियुक्त अप्राइव चैनल गोवा प्राइव आजब कर दो तो चलिया मिलते हैं और दस्टिनेशन पर जाएंग के आपको दिखाते हैं कैसी ये जनब हम लोग इस खुबशूरत से राश्ते को होते अब पहुँचते हैं अपने अपने पर दिखाते हैं किसे है डेस्टिनेशन पर है कि साइनली हम लोग आ गए है कि अधिया रहा है रजिसर के तक यह देखिए बच्चे सो गए है और हम लोग इंट्री मारेंगे में गेट से बड़ा सा यह सिंग दरवाजा कुलता है और यह भाई साब कुछाएंगे हमारे बाले के कौन दो कुछ कर द कुछ करो कुछ रहा है लाइबो की बात कर दो चाट चाट तो तिला चो जना कोई है और कोना बदा ऐसा 96713 यह मंदिर इसा लगड़ा महाल सो हम लोग आ गए और टाइम हो रहा है करीब से करीब 1.30 और हम लोग तूट पड़े है लिटरली तूट पड़े है स्टार्टर पर आ गया है तो मिस्टर पात्रा कैसा लग रहा है इस देर एनी खत्रा है तो मजे कर रहा हूं हम लोग वहां पर काफी मजा करना स्टार्ट कर चुके थे और स्री भी काफी एंज्वाए कर रहे थी इनफाक सब लोग इंज्वाए कर रहे थे आप देख सकते हैं इतनी गर्मी होने के बावजूद भी वहां का महौल थोड़ा चिल था और आपको गाओं की जो हवा होती है न वह लगती है तो उतना ज्यादा गर्मी का महसूस नहीं हो और सब काफी आराम से अपने स्टा करता है अपने आप में और यह कहीं लोकेटेड है कटक से टांगी टांगी से लेफ्ट लेके आप जब 17-18 किलोमीटर चलते हैं तो आप नुवाग वाप प्राइविट रिसॉर्ट पहुंशते हैं नेचर रिसॉर्ट करके यह क्लेम करते हैं और होने का दवा करते हैं जो कि एक हद तक सही भी है क्योंकि यहां पे जो नेचरल ब्यूटी है ना कमाल की है बहुत ही खुब्सूरत है बहुत ही उम्ड़ा है माजा ही आजाता है बिल्कुल से और चलो मैं आपको एक टूर देता हूँ प्रोपरटी का फिर बात में हम लोग बात करेंगे कि यहां पे कब बॉक्स में फोल नंबर दे दूंगा कोई इसू नहीं है आप आराम से हैसल फ्री बुकिंग कर सकते हैं और यहां के स्टाफ काफी सपोर्टीव है आपको आउट ऑफ दो बॉक्स जाके यह लोग सर्विस देनी कोशिस करते हैं और बहुत खुस रहते हैं सर्विस देते हु कि हमें इंटर्टेन के लिए यहां के कुछ बंदे थे जो अपने गाने के सौक रखते हैं तो हमें इंटर्टेन करने के लिए करोके पे गाबी रहे थे तो इस बेरी नाइस गेस्टर कि इन लोगों ने इतना एफॉर्ट डाला हुआ है इस जगह को डेवलप करने के लिए और यहां पर इस मोमेंट को enjoyable बनाने के लिए अब सब्सकेश बनाने के लिए यह जो आप देख रहे हो पानी की लाइनिंग बनी हुए है यह जंगली जानवोडों को अंदर आने सो रोकने के लिए बनाया गया है बेसिकली और यहां की यह जो हर्याली है ना बिल्कुल दिल जीत लेने वाली है इतनी सुकून भली है ठंडी ठंडी हवा चल रही है कि पूछो मत हलाकि गर्मी का मौसम है गर्मी बहुत जादा ही है काफी गरम है महाले कि तुमसे फिर भी यहां पे उतना फील नहीं हो रहा है अब साम होने को आया है और हम लोग इस प्रपर्टी टूर के बाद जाएंगे एक संसेट पॉइंट है यहां पे उस तरफ तो यह सामने लिविंग एडिया है यहां पे रूम्स है विलेवल है एसी रूम्स काफी लंबा चाओरा अग्दम से हरा भाड़ा एरिया है बिल्कुल नेचर के गोद में होने का फील कराता है आपको यहां पर यह रेस्टोरेंट और कैरोकर का एरिया है और छोटे चोटे मोटे ए यह सामने आप देख रहे हैं यहां पर और खुद रहते भी है और उन्होंने काफी प्यार से इस जगह को डेवलप किया है कि यहां पर बोटिंग मगरा का भी लुफ ले सकते हो यह सामने आपके इंटरेंस है और इंटरेंस से सामने स्विम पूल यह एक लैंडड़ेस्केप के सामने है बहुत ही मज़ेदार लोकेशन है कुछ इस तरीके से अंदर में आप देख सकते हैं यह एक शेप्षन यह कीचेन और यह एक उपर में सीट आउट एरिया है सामने एक सीट आउट एरिया है यह अपनी गाड़ी खड़ी है कि यहां पर मस्ती करने के बाद हम लोग फाइनली लंच के वेन्यू की तरफ रूख कर चुके थे अपना क्यूंकि बुफे लग चुका था और उसको जाता देरवेट नहीं कराया जा सकता था तो आप यहां पर देख सकते हैं कि आपका जो लंच करने का एडिया है वह एसी प्रेमिसेज में किया जाता है तो उससे फायदा क्या है कि आप कमचे कम चिल महाल में अपना लंच लो तो दिमाग हलका राता है और मजा भी आता है लेने में अलाकि गर्मी बहुत ज्यादा थी बहुत ज्यादा होने लेगे थी दोफर का समय होने के वज़े से कि पर जबाद हम लोग निकलते हैं अपनी गाड़ी से संसेट व्यूपॉइंट की तरफ एक वहां पर लेक है तो चलो देखते हैं यहां पर डैम के उस पार पानी है और इस पार हम लोग पहुँच गए थे और काफी लोग आते हैं यहां पर यह तरीके के से आप अगर देखो कि अगर बरसात के टाइम में आते हो ना तो काफी ज़्यादा पानी मिलती है यहां पर कि इस अंधार से संसेट को इंच्वाइ करने के बाद हम लोग वापस आ गए थे अपने बेस केम पर है पर यहां पर इंच्वाए किया टी उस तम ला ज़वाब टी था और हमारे साथ इस़ीं तरीके से बने रहे हैं अगले ठेग नद्हेर सारे वीडियों के लिए और अपना डिये सारा प्यार हमारे साथ सेयर करें टैंक यू सो मच